वेल्कम टू अवर चैनल गाइज आज हम बना रहे हैं जटपट नाश्टा और हम बना रहे हैं आटे का हलुआ सबसे पहले हमने गैस जलाई और कडाई में आटे को सूखा बुनेंगे हमने गी का प्रयोग नहीं किया है तो यह देखिए आटे का रंग और बुनने के बार यह रंग इसका सुनेरा होता हुआ अभी हम इसको थोड़ा सा मध्य माझ पर और बुनेंगे अब इसमें हम देसी घी मिलाएंगे, दो बड़े चमच यह देखे गाइस, अब इसको हम देसी में गुहूनेंगे, अच्छी तरह मिक्ष करेंगे थोड़ा सा गी और डालेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्ष कर एope स्ुनेहरा उने तक हमने पहलेंगे जब तक है अपने आप गहीं सब सब्सक्रैैल को छोड़ुमें देता और फिर हम इसमें मिलाएंगे गरं पानी पानी गरम हमने रख दिया है अब आप यह देखिए घी उपर आने लग गया है अम इसमें गरम पानी मिलाएंगे आप नॉर्मल पानी भी मिला सकते हैं बड़ गरम पानी हम इसले मिलाते हैं ताकि प्रोसेस जल्दी हो जाए अच्छी तरह से इसको चलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़ें थोड़ा सा गाड़ा ना हो इसको मच्छी तरह मिक्स करते रहेंगे स्वाद अनुसार चीनी मिलाएंगे अब इसके अंदर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे बिल्कुल नॉर्मल हल्वा जो हम घर पे बनाते हैं वही हम आज बना रहे हैं कोई फैंसी नहीं कोई इसके अंदर ड्राइफ्लूट का उपयोग नहीं कोई और मिश्रंड नहीं बिल्कुल सिंपल जो हमारी रशोई में चीजे हैं उनसे बे बहुत ही बढ़िया खुश्बू आती ही यह देखें दोस्तों एक दम बढ़िया तरीके से घर में बनाया हुआ आटे का हल्वा बस दो मिनट और और यह तैयार तो दोस्तों हमारा जटपट नाष्टा एक दम बिल्कुल तैयार आशा करते हैं आपको यह वीडियो अच्छा लगएगा और आगे की ऐसी वीडियो देखने के लिए फॉलो करें मंची बाबा को यूट्यूब पे फेस्बुक पे और इंस्टाग्राम पे